नमस्कार दोस्तों, श्री के इस नए में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं dr anand। दोस्तों, आजकल आप हमारे आसपास ज़रूर देखिए तो एक चीज़ आपको कॉमन मिलेगी कि हर घर में कोई ना कोई एक आदमी सीरियस प्रॉब्लम से सफ़र कर रहा है। या तो वो फैटी लीवर से सफ़र कर रहा है, या तो वो कार्डियक कंप्लेन से सफ़र कर रहा है, या वो किडनी कंप्लेन से सफ़र कर रहा है, या तो वो लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर जैसे कि डायबिटीज़, बीपी और थायराइड की प्रॉब्लम से सफ़र कर रहा है। और इन्हीं सारी परेशानियों को लेकर के अगर हम बात करें, देखें आजकल जो एवरेज उम्र है वो धीरे-धीरे कम होती जा रही है और लोगों के मन में फियर बढ़ता जा रहा है कि हमारी उम्र कितनी है या हम कितने साल तक ज़िंदा रहेंगे। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप अपनी डेली लाइफ के हैबिट से इन पांच चीज़ों को हटा दें तो आपकी उम्र दुगनी से भी ज़्यादा हो सकती है, यानी कि आपकी उम्र अच्छी खासी बढ़ सकती है। साथ ही साथ ही जो पांचों हैबिट्स हैं उसमें से जो आखिरी हैबिट है वो एक फूड हैबिट है जिसको कि हम डेली कंज्यूम करते हैं अपनी डेली लाइफ में, क्योंकि ये हमारे किचन में भी मौजूद है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
क्या आप अपनी हेल्थ प्रॉब्लम से परेशान हैं? तो समय गंवाए बिना बेस्ट होम्योपैथिक ट्रीटमेंट पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं।
तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। साथ ही साथ अगर आप अपने लिए या अपनी फैमिली में किसी का भी ट्रीटमेंट या इलाज करना चाहते हैं, हमारी क्लिनिक्स का हमारी क्लिनिक के number nine three zero five zero two four two nine one पे कॉन्टैक्ट करके अपने लिए प्रॉपर ट्रीटमेंट और अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। दोस्तों, जैसा मैंने बताया कि आजकल की जो एवरेज उम्र है वो धीरे-धीरे कम होती जा रही है और बहुत से लोग चिंतित रहते हैं कि हमारी उम्र क्या है, हम ऐसा तो नहीं कल जी पाएंगे कि नहीं जी पाएंगे, वह हमें अभी शादी देखनी है घर में किसी की, परिवार बहुत छोटा है। और लोग इस घबराने की वजह से मेंटली काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस हो जाते हैं और काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं कि हमारे घर के अगल-बगल इतने सारे लोग हैं, उनको ये बीमारी है, इनको ये बीमारी है, अभी मुझे कुछ नहीं है पर मुझे कुछ हो ना जाए, मेरी फैमिली का क्या होगा। अगर आपके मन में भी यही सारी चिंताएं हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, क्योंकि हम यहाँ पर बात करेंगे ऐसी पांच हैबिट्स की जिसको कि आप छोड़ करके अपनी उम्र को डबल कर सकते हैं आज से। चलिए, सबसे पहले अपनी एक आदत है हमारी खाने की, वो है चीनी की। जी हाँ, चीनी यानी कि शुगर। शुगर एक ऐसी हैबिट है जिसको कि हम सुबह से उठते ही यूज़ करना स्टार्ट कर देते हैं, चाय में, कॉफ़ी में, अपने ब्रेकफास्ट में, फिर अपने लंच में, फिर अपने डिनर में, स्वीट्स के फॉर्म में, शेक्स के फॉर्म में, लस्सी के फॉर्म में। हम जहाँ चाहते हैं वहाँ हम शुगर यानी कि चीनी को ठूस देते हैं, घुसा देते हैं, जो हमारी लाइफ के लिए काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्बेंस है। जैसे कि अगर हमारी बॉडी का शुगर लेवल इंक्रीज़ हो जाए तो हमें डायबिटीज़ की प्रॉब्लम हो सकती है और फिर डायबिटीज़ से बहुत सारी कंप्लेन हो सकती है, जैसे कि डायबिटिक फुट हो गया, डायबिटिक रेटिनोपैथी हो गया।
साथ ही साथ अगर डायबिटीज़ आपको स्टार्ट हो गई तो आप मल्टीपल ऑर्गन पे भी प्रेशर डालते हैं उसको ख़राब करने के लिए। तो अगर आप चीनी के आदी हैं, आपकी चीनी खाने की आदत है, तो आज ही चीनी को बंद करने की कोशिश करिए। हमेशा के लिए बंद नहीं कर सकते तो एक ट्रायल फेज लीजिए फिफ्टीन डेज़ का, पंद्रह दिन के लिए चीनी को बंद करके देखिए, आपको रिजल्ट आपके सामने मिलेगा। हैबिट नंबर टू, बहुत ज़्यादा ऑयली फूड्स, बहुत ज़्यादा तेल, बहुत ज़्यादा घी, बहुत ज़्यादा रिफाइंड आइटम्स अगर आप खाते हैं तो ये आपकी हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्बेंस पैदा कर सकता है। क्योंकि ये जो भी आप तेल या घी खा रहे हैं ये कितना प्योर है, कितना सही है, ये आपको भी नहीं पता। आप मार्केट गए, मार्केट से लेकर के आए और खाना स्टार्ट कर दिया फूड्स के साथ, खाने के साथ, तेल, घी, पराठा, अचार, जिस भी डाल रहे हैं, हर जगह डाल रहे हैं और जगह खा रहे हैं। ये क्या कर रहा है, ये धीरे धीरे फैट का अकोमुलेशन कर रहा है हमारी बॉडी में। और ये जो हमारी नसें होती हैं जिससे कि हमारे ब्लड सर्कुलेशन होता है, उसमें ये अंदर की तरफ कोलेस्ट्रॉल के रूप में जमा होने लग रही हैं, जिससे कि थ्रोम्बोसिस हो जा रहा है, जिससे कि एम्बोलिज्म हो जा रहा है और आगे चल के ये एथेरोस्क्लेरोसिस का काम करता है। यानी कि जो हमारी नसें हैं, जो वेन्स हैं, आर्टरीज हैं, ये उसको ब्लॉक करने लगता है, धीरे धीरे अंदर से ब्लॉक करने लगता है, जिसकी वजह से हमें हाई बीपी की समस्या हो जाती है, जो हमारे हार्ट के हेल्थ के लिए बिल्कुल भी फ़ायदेमंद नहीं है। अगर आपको लंबे समय से एथेरोस्क्लेरोसिस की प्रॉब्लम है या कोलेस्ट्रॉल लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो ये आपके हार्ट को डैमेज करेगा और हार्ट फेलियर की भी समस्या हो सकती है। तो आज से ही ऑयल, घी, तेल या रिफाइनरी जो आइटम्स होते हैं उसको दूर रखिए। और जैसे मैंने बोला, हमेशा के लिए दूर नहीं कर सकते तो कम से कम फिफ्टीन डेज़ के लिए उससे दूरी बना के रखिए, आपको रिजल्ट मिलेंगे और उस रिजल्ट के आधार पर आप आगे बढ़ सकते हैं। हैबिट नंबर थ्री, मेडिसिन्स। जी हाँ, मेडिसिन्स तो होती है हमें ठीक करने के लिए, बट बहुत सारे लोग हेडेक हुआ पेन किलर ले लिया, कहीं चोट लगी पेन किलर ले लिया, सर्दी जुकाम बुखार हुआ तुरंत गए एंटीबायोटिक ले लिया। मैं नाम नहीं लूँगा किसी एंटीबायोटिक्स का, बट बहुत सारे एंटीबायोटिक्स लेने के बाद या बहुत सारे पेन किलर्स लेने के बाद आपकी किडनी और आपकी लीवर दोनों ही चीज़ें डैमेज हो सकती हैं, इवन आपका गट हेल्थ भी ख़राब हो सकता है। जो भी मैंने मेडिसिन की बात बताई, चाहे वो पेन किलर हो, आपके एंटीबायोटिक्स हो या या आपकी एंटासिड्स हो जो आपको एसिडिटी के लिए आप लेते हैं, ये सारे ही मेडिसिन कुछ समय के लिए ठीक है, बट अगर आप हफ्ते में दो दिन या तीन दिन कंज्यूम कर रहे हैं, ले रहे हैं, तो ये आपके लिए जितना फ़ायदेमंद साबित हो रही है उससे कई गुना ज़्यादा ये आपके लिए हानिकारक साबित हो सकती है। विश्वास नहीं हो तो आप जो भी मेडिसिन खा रहे हो उसका नाम सर्च करिए गूगल पे और उसके आगे लिख दीजिए सिर्फ साइड इफ़ेक्ट्स, आपको सारी चीज़ें पूरा कच्चा चिट्ठा सामने आ जाएगा कि उस मेडिसिन को लंबे समय तक खाने से कौन कौन से साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। तो आप एक बार ज़रूर कंसिडर करिए और हो सके तो कम से कम मेडिसिन खाइए और जैसा मैं बोला कम से कम पंद्रह दिन बगैर मेडिसिन के रह के देखिए, आपको फ़र्क समझ में आएगा।
हैबिट नंबर फोर, जो कि जो लोग घर के बाहर रहते हैं, खासतौर से मेल्स की बात करें, उनकी हैबिट रहती है स्मोकिंग, अल्कोहल, टबैको की। अगर आप आदी हैं सिगरेट स्मोकिंग और टबैको की, तो यह आपके हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा दुष्परिणाम ला सकती है, आपको कैंसर कॉज कर सकती है, आपके हार्ट फेलियर का कारण बन सकती है, आपके किडनी फेलियर का कारण बन सकती है, आपके लीवर फेलियर का कारण बन सकती है। तो अगर आप स्मोकिंग, अल्कोहल या टबैको लेते हैं तो आज से ही उसको छोड़ दीजिए, क्योंकि यह आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल हो सकता है। पांचवी जो हैबिट है, जैसे मैंने बोला, ये सबसे ज़्यादा कॉमन है और हमारे घर में हमेशा रहती है, घर के बाहर रहते हैं तो भी हमेशा मिलती है और कहीं ना कहीं हम इसको डेली बेसिस पर कंज्यूम कर रहे हैं, और ये है मैदा यानी कि फ्लोर। मैदा रहता तो बहुत कॉमन सा चीज़ है, हर घर में रहता है, आधा एक किलो हर घर में निकल आएगा, पर ये मैदा हमारे हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा हानिकारक यानी कि काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव रोल प्ले करता है, क्योंकि ये मैदा हम किसी भी फॉर्म में खाएं ये पेट में जाकर के हमारे आंतों से चिपक जाता है और आंतों की जो मूवमेंट होती है, ठीक है, जो इंटेस्टाइनिंग मूवमेंट होती है, ये उसको रोकता है, उसको कम करता है, जिसकी वजह से हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से जो हमारे स्टमक के या जीआईटी के जो एंजाइम्स होते हैं वो प्रॉपर तरीके से रिलीज़ नहीं हो पाते, खाना अच्छे से पच नहीं पाता, डाइजेशन अच्छे से हो नहीं पाता, और जिसकी वजह से कॉन्स्टिपेशन, कब्ज़ की समस्या और ये आगे चल के पाइल्स, फिशर और फिस्टुला में भी कन्वर्ट हो जाता है। तो अगर आप मैदा खाते हैं किसी न किसी फॉर्म में, रोटी के फॉर्म में, पूड़ी के फॉर्म में, जंक फूड्स के फॉर्म में, बर्गर के फॉर्म में, मोमोज़ के फॉर्म में, तो कम से कम पंद्रह दिन मैदे से दूर रहिए, मैदा बिल्कुल भी मत खाइए। तो ये फाइव हैबिट्स हैं जिसको आप आज से ही बंद करने की कोशिश करिए और कम से कम पंद्रह दिन बंद करिए ताकि आपको उसके प्रॉपर तरीके से रिजल्ट दिख सकें। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए, क्योंकि हम इसी तरीके से रेगुलर बेसिस से वीडियोज़ लेके आते हैं। साथ ही साथ आपको साइड में एक इंपॉर्टेंट वीडियो दे रहा हूँ, जरूर देखिए, आपकी हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। तो मैं डॉक्टर आनंद मिलता हूँ आपसे इसी तरीके की अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।